दिल्ली में प्रियंका के दहाड़ ने पूरी तरह से BJP को हिलाकर रख दिया है। प्रियंका ने कल Rahul Gandhi को लेकर BJP को फटकार लगाते हुए बताया कि जिसे वो पप्पू कहते हैं, असल में वो कितने काबिल इंसान हैं। लेकिन एक मुहिम छेड़कर Rahul Gandhi को जनता के सामने गलत तरीके से पेश किया जाता है। इसके बाद BJP के एक नेता ने Rahul Gandhi की डिग्रियों को लेकर प्रियंका के बयान को झूठा बताया। बस फिर इसके बाद Congress की प्रवक्ता ने BJP नेता की ऐसी क्लास लगाई कि पूरी BJP की बोलती बंद हो गई। पूरी खबर रिपोर्ट में देखें।
Rahul Gandhi के मुद्दों को लेकर सड़क से लेकर सदन तक गतिरोध बना हुआ है। हालाँकि BJP की हर चाल को Congress बड़ी आसानी से नाकाम कर रही है। हर बार का पलटवार Congress कर रही है, जिससे अब BJP बौखला गई है। कल Congress के प्रदर्शन की तस्वीरों ने BJP की नींद उड़ा दी है। प्रियंका ने BJP को आड़े हाथों लिया, पीएम को कायर बताया, अपने शहीद पिता का अपमान करने वालों की जमकर फटकार लगाई। इस बीच उन्होंने Rahul Gandhi को लेकर कहा कि जिसे BJP ने पप्पू बनाया है, असल में वो एक पढ़े लिखे और सुलझे हुए इंसान है, जिसे लेकर BJP बौखला गई है। BJP नेता amit malviya ने एक बार फिर Priyanka Gandhi के इस बयान पर ट्वीट करते हुए सवाल उठाए और लिखा, Rahul Gandhi के किसी भी चुनावी हल्फनामे में हार्वर्ड की डिग्री का जिक्र नहीं है। प्रियंका वाड्रा अपने अयोग्य भाई की तरह ही झूठ बोल रहे हैं। क्या परिवार के बारे में कुछ ऐसा है जो नकली नहीं है? उसने जितनी बार पप्पू का जिक्र किया, मैं उसमें जाऊंगा भी नहीं। दरअसल इस वीडियो में प्रियंका अपने भाई राहुल की डिग्रियों के बारे में बता रही हैं। इस ट्वीट के बाद Congress प्रवक्ता Supriya Shrinate ने BJP नेता की ऐसी क्लास लगाई कि उनकी बोलती बंद हो गई। Supriya Shrinate ने इस ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा, जिसको आपने पप्पू बनाने के लिए बेकार में करोड़ों बहाए, उसने तुम्हारे पप्पा की लंका लगा दी है। Rahul Gandhi हार्वर्ड में थे, लेकिन राजीव जी की जान जाने के बाद सुरक्षा चिंताओं के कारण किसी अन्य अमेरिकी विश्वविद्यालय में स्थानांतरित किया गया। लगे हाथ पप्पा की डिग्री तो दिखाओ। Congress प्रवक्ता की फटकार और सवाल दोनों के बाद BJP अब शांत है, जैसे कि अडानी मुद्दे पर। db live ki report.